इंसान नाश्टे हैं जानवर भी नाश्टे हैं लेकिन एक पौधा भी नाश्टा है जी हाँ ये सच है हकीकत है आखों से देखिए पत्तियों को थिरकते गाने की धुन पर एक पौधे का डान्स म्यूजिक पर थिरकते पौधे की हकीकत डेस्मोडियम जिरोस यानी डान्सिंग ट्री आज तक आपने इंसानों को म्यूजिक पर डान्स करते हुए देखा होगा कई तरह की मौकों पर अलग-अलग जगहों पर आपने पालतू जानवरों को भी गानों और म्यूजिक पर अपने अंदाज में डान्स करते जरूर देखा होगा लेकिन आज हम आपको जो दिखाने जा रही हैं उसे देख कर यकीनन आप हैरान रह जाएंगे अगर हम आप से पूछें कि क्या एक पौधा भी कभी नाच सकता है तो यकीनन आपका जवाब ना में होगा आपको कुछ देर के लिए पूछे गए सवाल पर भी हैरानी हो सकती है लेकिन जब आप अपनी आँखों से इन द्रश्यों को देखेंगे तो कुछ देर के लिए आप सोच में पर जाएंगे या खिर ये कैसे संभव है जी हाँ ये पौधा म्यूजिक पर डांस करता है इसकी पत्तियां गाने की धुन पर थिरकती है हलद्वानी बन अनुसंधान की नर्शरी में एक खास प्रजाती के पौधे को विक्सित किया जा रहा है जो गाना शुरू होते ही नाचने लगता है डेस्मोडियम जिरोस जिसे हिंदी में डांसिंग प्लांट के नाम से जाना जाता है ये खास प्रजाती का पौधा हलद्वानी बन अनुसंधान नर्शरी में पहुँच चुका है जिस पर अनेक शोध किये जा रही है विज्ञानिकों का दावा है कि ये पौधा म्यूजिक शुरू होते ही थिरकने लगता है ये पौधा मिडिल चेत्र का है हाला कि इसका जो नेटिव छेत्र है वो कुमाओ में भी देखा गया है लेकिन इसके ब्रक्स बहुत कम पाए गये है कहीं मेरे खासतों से मेरे नजर में मैंने इतने जंगल चाने मेरे नजर में भी नहीं है विशेशक्यों के मुताबिक जब इस पौधे के पास तेज संगीत बजाया जाता है तो उसकी पत्तियां थिरकने लगती है इसी वज़े से इसे डांसिंग प्लांट कहा जाता है विज्यान की भाशा में इस पौधे को डैस्मोडियम कहा जाता है इस पौधे का एक और नाम टेलीग्राफ प्लांट भी है ये पौधा मैदानी इलाकों में जादा पाया जाता है हाला कि उत्तराखन में इसकी अन्य प्रजातियों की तलाश भी की जा रही है ये पौधा मैदान से करीब एक हजार मीटर की उचाई तक उख सकता है अभी ये पौधा पंदरह से बीस दिन तक का है जैसे ही इस पौधे की जड़ें और मजबूत हो जाएंगी ये पौधा म्यूजिक पर और जादा डांस करने लगेगा फिलाल अभी इस प्रजाति का कुमाउशेत्र में ट्रायल करने का फैसला किया गया है जिसके लिए इसे नर्सरी में तयार कर अगले कुछ सालों में जंगल में लगाने की योजना है तो ये तो हुई इस पौधे की सबसे बड़ी खासियत लेकिन इस प्लांट के बारे में अभी और भी बहुत कुछ है जिसे आप और हम नहीं जानते ये पौधा अपने अनेक औशदिये गुड़ों के चलते भी चर्चा में है जिसका उप्योग आने वाले दिनों में दवा बनाने के लिए किया जा सकेगा हल्दुआनी इस्थित वन अनुसंधान ने इस डांसिंग प्लांट की नरसरी तयार करने की योजना बनाई है विशेशग्यों के मुताबिक ये पौधा औशदिय गुड़ों से भरपूर है जिसका उप्योग आने वाले दिनों में दवाओं को बनाने में किया जाएगा जो कई तरह की बिमारियों को ठीक करने में मददगार साबित होगा जैस्मोडियम जिरोस नाम केस पौधे से महिलाओं की पेड़ संभन्दी अनेक बीमारियों को ठीक करने का भी दावा किया चा रहा है महिलाओं में जो गाइनी की समश्या होती है उस गाइनी की समश्या में ये बहुत निजात करता है इसकी रूटा जो दावा बनती है यकीनन ये पौधा अनोखा है अपने डांसिंग ट्री की खासियत और आशदिये गुड़ों के चलते जैसे जैसे इस पौधे पर शोध कारे यानी रिसर्च आगे बढ़ेगी कई दिल्चस बातें सामने आएंगी वहीं दूसरी तरफ इस पौधे से हल्दुआनी को देश और विदेश में एक नई पहचान मिलेगी हल्दुआनी से विनोत कांडपाल के साथ ब्यूरो रिपोर्ट इंडिया 24-7